जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल आर्मी अचीवर्स में। दोस्तों AMC का जो आपने मेल भेजा था उसका रिप्लाई यानी कॉल लेटर आ चुका है, आना शुरू हो गया है। इसके बाद में किसको कब जाना है वो हम डिटेल में विस्तार से बात करेंगे। कोरोना रिपोर्ट भी लेके जाना है, पेरेंट और गार्जियंस जो फ्रेंड्स हैं वो अलाउ करेंगे नहीं करेंगे अंदर आना, और जो है आपको कॉल लेटर मेल में आएगा या फिर पोस्ट कार्ड के थ्रू। तो दोस्तों सब कुछ आपको बताएंगे इस वीडियो में, साथ ही साथ आरटी सेंटर का भी रिप्लाई आएगा या नहीं वो भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं वीडियो के स्टार्टिंग में। मगर आपको बता दें, आप भी चाहते हैं रैली भर्ती के अपडेट तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाला जो नोटिफिकेशन का बेल है उसको दबा के ऑल के ऊपर सेट कर लीजिए, तभी आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम। ठीक है दोस्तों, आगे हम बढ़ते हैं वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताते हैं कि ये जो एक ईमेल आईडी दिया था दोस्तों U H Q dot one T T W G at the rate Gmail dot com, और 25 अक्टूबर से पहले जिन बच्चों ने भेजे हुए थे अपने डॉक्यूमेंट, आठवीं दसवीं की marksheet, sponsor certificate, relation certificate और register email ID, mobile number भेजे थे, उन्हीं का ही सिर्फ ये रिप्लाई आया हुआ है। और रिप्लाई किस तरह से आया हुआ है दोस्तों हम आपको बता देते हैं। यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपको एक मेल आएगा यू एच क्यू कोटा के नाम से। ठीक है, यू एच क्यू कोटा के नाम से आपको आपके रजिस्टर मेल पर मेल आएगा और call letter for U H Q उसमें लिखा रहेगा कि प्लीज़ सी अटैच फाइल। आपको जाना है इसके ऊपर क्लिक करके और अटैच फाइल को देखना है। तो इस तरह से एक अटैच फाइल होगी, यहाँ से उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों ये अटैच फाइल कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगी। यहाँ पे आप जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये we have received your mail, और ये मेल आपको दोस्तों यहाँ पे dear candidate we have received your mail, report to AMC centre, आपको AMC सेंटर में रिपोर्ट करने के लिए बोल रहे हैं 17 नवंबर। तो 17 नवंबर को उन बच्चों को जाना है जिन्होंने 17 नवंबर को उनकी डेट दी हुई है। आपको उसकी डेट इसमें बता दी जाएगी कि आपको कब जाना है, 5 बजे से पहले। ठीक है, और एक कॉपी इसकी लेके जानी है आपको, कॉपी ऑफ ए कॉपी इस दिस लेटर की आपको लेके जानी है साथ में, और साथ ही साथ ये चेक किया जाएगा एंट्री गेट में, तभी आपको अंदर आने दिया जाएगा। ठीक है, रैली साइट में। इसके बाद दोस्तों तीसरा पॉइंट यहाँ बताया गया है कि डॉक्यूमेंट जो आपने भेजे थे 25 तारीख से पहले, वो डॉक्यूमेंट दोबारा से चेक होंगे। ये सिर्फ स्क्रीनिंग पर्पज़ से थे, अभी दोबारा से चेक होंगे जब आप भर्ती देखने जाएंगे। साथ ही साथ इसमें एक चीज़ बताइए कि ऑल डॉक्यूमेंट साथ में कोविड नाइन्टीन की नेगेटिव रिपोर्ट दोस्तों 7 दिन के अंदर वाली कोविड नाइन्टीन की नेगेटिव रिपोर्ट आपको लेके जानी है, तभी आपको अंदर आने दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों सारे डॉक्यूमेंट अप टू डेट होने चाहिए, ये भी इन्होंने इसमें बताया हुआ है। अगला पॉइंट इन्होंने दिया है दोस्तों कि ड्यू टू कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से आपको यहाँ पे अलाउ सिर्फ आपको किया जाएगा, आपके पेरेंट या गार्जियंस को अंदर अलाउ नहीं किया जाएगा। तो आप जो है क्राउड ना करें वहाँ जाके, आप ही सिर्फ वहाँ पे जाएं, कोशिश करें आपके पेरेंट्स ना जाएं। इसके बाद दोस्तों ऑल कैंडिडेट मास्क कंपलसरी है, और इसके बाद में ड्यूरेशन, पूरी ड्यूरेशन रैली के ड्यूरेशन में आपको मास्क कंपलसरी है। नो मास्क नो एंट्री, आपके पास मास्क नहीं होगा आपको अंदर नहीं छोड़ेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको बता देते हैं कि जो नोटिफिकेशन में किसको किस डेट में जाना है। तो दोस्तों जो सोल्जर टेक्निकल के लिए बच्चे अप्लाई किए थे उनको 16, 17, 18, 19 नवंबर को पहुंचना होगा और सोल्जर क्लर्क एसकेटी वाले बच्चों को 20, 21, 22, 23 नवंबर को। इसके बाद जो ट्रेडमैन हैं इंक्लूडिंग जो है म्यूजिशियन वाले बच्चे, दोस्तों ऑल इंडिया ऑल कास्ट की म्यूजिशियन की भी भर्ती है, वो बच्चे 24-25 नवंबर को वहाँ पे पहुँच सकते हैं डॉक्यूमेंट लेके। इसके बाद सोल्जर ट्रेडमैन कैटेगरी जो आठवीं पास के बच्चे देखना चाहते हैं वो 26-27 नवंबर को वहाँ पे पहुँचना होगा गेट में, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अब आगे आपको और एक चीज़ बता देते हैं यहाँ पे कि ये जो रैली भर्ती खुली हुई थी इसका भी हम आपको बता दें इसमें कौन कौन सी ट्रेड थी। Soldier technical, nursing assistant, tradesman आठवीं पास, दसवीं पास और क्लर्क एसकेटी। क्लर्क एसकेटी सिर्फ AMC के बच्चे देख पाएंगे, इसके बाद में बाकी बच्चे अदर देख पाएंगे इसको, ठीक है। इसके बाद दोस्तों ऑल इंडिया ऑल कॉस्ट की इसमें ट्रेडमैन की, म्यूजिशियन की भी भर्ती खुली हुई है, वो बच्चे भी इसमें देख पाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको विस्तार से बता दी। ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए। जानकारी अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि सभी को पता लग सके। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।